आज़ाद वीज़ा में मत आना कुवैत, इस वीज़ा में आप अच्छे से काम भी नहीं कर पाओगे और पुलिस का डर भी रहेगा, कब इंडिया चले जाओगे पता भी नहीं चलेगा। तो दोस्तों एक भाई का कमेंट है मेरे एक वीडियो में। तो hello welcome back to my new blog में आपका दोस्त आपका भाई रवि। दोस्तों आज के ब्लॉग में दोस्तों मैं आपको इसी टॉपिक के ऊपर बताने वाला हूँ, जो आज़ाद वीज़ा है उसके ऊपर बिग अपडेट क्या है कुवैत की, इस पूरे टॉपिक पे डिटेल में वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो फर्स्ट से लेकर अंत तक जरूर देखें। चैनल में पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के ऑल का बटन जरूर दबा दें, उससे मेरी जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगी कुवैत से उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। दोस्तों मैं इस चैनल में जॉब से रिलेटेड एंड कुवैत से रिलेटेड वीडियो बनाते रहता हूँ। गल्फ कंट्री की जो भी जॉब की वैकेंसी के बारे में मेरे को पता चलता है मैं अपने इंस्टाग्राम में डाल देता हूँ। अगर ये सारे अपडेट आप लेना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम हैंडल मेरे स्क्रीन पर दिख रहा है, वहाँ आप मेरे को फॉलो करके जो भी वैकेंसी आती है उसकी अपडेट ले सकते हैं दोस्तों। तो, तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज़ाद वीज़ा नाम का कोई वीज़ा नहीं होता है। जो 2020 से पहले आते थे वो कैसे आते थे, अब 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 आजकल क्यों नहीं आ पा रहे और क्यों नहीं आना चाहिए ये बता रहा हूँ, ठीक है। जो 2020 से पहले दोस्तों क्या था कि आज़ाद वीज़ा का नाम का कोई वीज़ा नहीं होता है। वीज़ा होता है, इसके कंपनी का वीज़ा होता है। वो क्या करते हैं कि उनको वीज़ा दे के छोड़ देते हैं और वो लोग बाहर काम करते थे और अच्छा पैसा कमाते थे। लेकिन दोस्तों अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कुवैत में 2020 से पहले ऑनलाइन नहीं था, सारा कुछ ऑनलाइन नहीं था, ऑफलाइन चलता था, पेपर में साइन करके अब इधर उधर हो जाता था। लेकिन अब टोटली ऑनलाइन है। तो गवर्नमेंट को ये पता है कि आपका वीज़ा किधर है और आप किधर काम कर रहे हैं, ये सारे डिटेल, क्योंकि आपका अगर किसी कंपनी का वीज़ा है तो उस कम, उस कंपनी को शो करना पड़ेगा कि आपको एवरी मंथ सैलरी दे रहे हो, ठीक है। तो अभी कुवैत की जो गवर्नमेंट है उसको ये पता है कि अगर मेरे किसी कंपनी में सौ एम्प्लॉय हैं, ठीक है, सौ एम्प्लॉय की सैलरी जारी नहीं जा रही, वो भी चेक कर सकते हैं। तो 2020 से पहले ऑफलाइन था तो इतना चेकिंग नहीं था, लेकिन जब 2020 में कोरोना आया उसके बाद जो सारा जो ऑनलाइन शिफ्ट हुआ, तो अभी जो आज़ाद वीज़ा है उसमें जो लोग यहाँ पर काम करने आते हैं उनकी जो लाइफ है वो बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती है। तो मैं आप, क्योंकि जो कुवैत का रूल है वो ये है, अगर आपका वीज़ा किसी एक कंपनी का है तो आपको उसी कंपनी में काम करना है। अगर आप दूसरी जगह काम करते हुए पकड़े गए तो आपको सीधे डिपोर्ट किया जाता है, मतलब कुवैत से आपको जाना पड़ता है जेल डाल के फिंगर प्रिंट करके। फिंगर प्रिंट करने का मतलब यह है कि अगर आपका एक बार कुवैत से फिंगर लगा के अगर आपको कुवैत से भेज दिया तो आपका मिनिमम कुछ तो लोग कुछ लोग तो लाइफ टाइम के लिए बैन हो जाते हैं कुवैत में, कुछ लोग दो से तीन साल के लिए बैन हो जाते हैं, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है गवर्नमेंट आप पे कौन सा बैन लगाती है। तो दोस्तों जो पहले आज़ाद वीज़ा था उसमें ऑफलाइन था तो लोग आके अच्छा कमाते थे, लेकिन अभी आपको कोई भी आज़ाद वीज़ा बेचे तो नहीं आने का है, क्योंकि कुवैत में कोई आज़ाद वीज़ा नाम का वीज़ा नहीं है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप किसी का चार लाख रुपया लगभग लेते हैं लोग, ठीक है, चार लाख रुपये में उस वीज़ा को बेचते हैं। अगर आप चार लाख रुपया खर्च करके आप कुवैत आए, ठीक है, कुवैत आने के बाद आपने कहीं काम कर रहे, एक महीना भी नहीं हुआ आपको कुवैत आया, ठीक है, चार लाख रुपये आपने लगाया, अगर आपको पुलिस की या बलदिया की मेडिकल टीम को, यहाँ बलदिया बोलते हैं, अगर वो टीम आपको चेक करने अगर आ जाती है तो आपको सेम डे आपको जेल डालेंगे और पंद्रह दिन से एक महीना जेल में रख के आपको इंडिया भेज देंगे। अब ये सोचो आप चार लाख रुपया लगा के कुवैत आए हो और आपको सेम एक महीने या दो महीने में ही आपको ऐसा किया तो आपका सारा टोटल पैसा जो है वो बर्बाद हो जाता है दोस्तों। तो आज़ाद वीज़ा के नाम पे आपको कोई भी वीज़ा नहीं खरीदना है। मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारे लोग क्या है, कंपनी से वीज़ा खरीद के आपको दे देते हैं, बोलते हैं आज़ाद वीज़ा है, आप बाहर जाके। पहले था 2020 से पहले आप आ सकते थे, अच्छा कमाते भी थे लोग, लेकिन जब से ये सारा ऑनलाइन हो गया तो उसके बाद बहुत ज़्यादा टफ हो गया है। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि आज़ाद वीज़ा का नाम का कोई वीज़ा नहीं होता है और आपको इस वीज़ा में कुवैत नहीं आने का है, ठीक है। आप किसी कंपनी के वीज़ा में आओ, स्टार्टिंग में कम सैलरी मिलती है, साल दो साल भर काम करने के बाद आपको कुवैत में अच्छी सैलरी मिल जाती है। और जो भाई का कमेंट था वो भी एकदम सही कमेंट था भाई का, भाई ठीक है, क्योंकि अगर आप कहीं जॉब करते हुए काम करते हुए पकड़े, डर डर के काम करोगे, कहीं पुलिस तो नहीं आ गई, बलेदिया तो नहीं आ गया, और आप इतने अच्छे से जब टेंशन रहती है ना तो अच्छे से काम भी नहीं कर पाओगे और अच्छा दो पैसा कमा भी नहीं पाओगे, ठीक है। इससे अच्छा कम पैसे में आ जाओ, जो कंपनी में कम सैलरी मिलती है लेकिन आपको प्रॉपर महीने के महीने सैलरी मिलेगी, रहने को मिलेगा, खाने को मिलेगा। और आज़ाद वीज़ा के नाम पे आप कोई भी वीज़ा में ना आए, और आज़ाद वीज़ा होता ही नहीं है दोस्तों। बहुत सारे लोग बीस नंबर के वीज़ा, जो घर खाते वाला वीज़ा है, उसको भी, भी आज़ाद वीज़ा के नाम पर भेज देते हैं, और वो वीज़ा तो सबसे ख़तरनाक है, ठीक है। अगर आप घर के वीज़ा में आ रहे हो, ट्वेंटी नंबर खादम वीज़ा बोलते हैं उसको, ट्वेंटी नंबर का वीज़ा होता है कुवैत में, उस वीज़ा में आ रहे हो तो आपको सिर्फ घर में ही काम करना है, आप बाहर नहीं काम करते। लेकिन बहुत सारे लोग उसको भी आ, आपका आज़ाद वीज़ा करके भेज देते हैं। तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, आज़ाद वीज़ा नाम का कोई वीज़ा नहीं होता है, आपको आज़ाद वीज़ा में कुवैत नहीं आना है। अगर आप आते हो तो उसके ज़िम्मेदार आप खुद रहते हो, क्योंकि चार पाँच लाख रुपए में मिलता है, और चार पाँच लाख रुपए आप ये सोचो एक महीने में आप उसको मिट्टी कर देना जो होता है आपके साथ हो सकता है दोस्तों। कि कुवैत में अभी इतनी तगड़ी चेकिंग चल रही है, कल के ही मैं देख रहा था कि सात सौ लोगों को उन्होंने पकड़ा है कि जो यहाँ पर थोड़ा इलीगल रहते थे, किसी के पास अकामा नहीं था, वीज़ा नहीं था, अकामा बोले तो वीज़ा, वीज़ा नहीं था, और कोई इधर उधर काम करते हुए पकड़े गए, तो सात सौ पचास लोगों को एक दिन में पकड़ा है। तो आप ये सोचो अगर उस सात सौ पचास में कोई आज ही इसी दो तीन महीने के अंदर आया होगा तो उसकी, उसका, उसका परिवार वालों का क्या हाल होगा। चार लाख दोस्तों किसी के पास नहीं होते हैं, कहीं ना इधर उधर से अरेंज करके आया होगा बंदा, और एक महीने के अंदर भेज दो, पहले से ही बेचारा गरीब, ऊपर से चार लाख रुपए का कर्जा ऊपर सर में, तो आदमी को, और उसके बाद आदमी की क्या हालत हो सकती है ये सोच सकते हैं दोस्तों। तो आज़ाद वीज़ा नाम का कोई वीज़ा नहीं होता है और आपको कुवैत में आज़ाद वीज़ा में नहीं आना दोस्तों। ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी मेरे को जरूर बताना। For more video follow share subscribe. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।